हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में मैं बात करूंगा Manappuram Finance लिमिटेड के बारे में। दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं इसके फंडामेंटल्स के बारे में बात करूंगा, इसके price forecast for next year, इसका रेवेन्यू मॉडल कैसा है, कहाँ से आता है, इसके कॉम्पिटिटर कौन-कौन है, फंडामेंटल्स कैसा है, क्या ये जो शेयर है ये शेयर अभी सस्ता है या महंगा है, क्या हमें इस प्राइस पे इसको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, इन सारे सवालों का जवाब इस वीडियो के अंदर दूंगा दोस्तों। दोस्तों ये जो वीडियो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है दोस्तों, तो एंड तक देखिए दोस्तों। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं इसी तरीके के share market से रिलेटेड इंटरेस्टिंग वीडियोस डेली मेरे चैनल पे डालता रहता हूँ। दोस्तों किसी भी शेयर के अंदर इन्वेस्टमेंट करने से पहले हमें उस कंपनी के फंडामेंटल्स, उसकी हिस्ट्री के बारे में जानना बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों। दोस्तों कंपनी की हिस्ट्री जो है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। 1949 में ये कंपनी जो है वीसी पद्मनाभम, उन्होंने ये कंपनी चालू की थी। उस कंपनी का नाम हुआ करता था पहले Manappuram general finance and leasing. Manappuram general finance and leasing company का बिजनेस जो था वो काफ़ी बढ़िया था। साउथ इंडिया में ही ये कंपनी काम किया करती थी सिर्फ उस टाइम पे। Manappuram general finance and leasing, मतलब शॉर्ट फॉर्म में M A G F I L. तो पद्मनाभम जी एक्चुअली इस कंपनी को चलाया करते थे। थिस्सुर जिले, केरला के अंदर, थिस्सुर के अंदर ये कंपनी एस्टेब्लिश की गई थी, जो वलपाड एरिया है वहाँ पे। दोस्तों मेनली उनका जो काम था मनी लेंडिंग एक्टिविटी और वेरी मॉडेस्ट स्केल पे ये काम किया करते थे, मॉडेस्ट स्केल पे ये काम किया करते थे दोस्तों। <clears throat> फिर बाद में 1992 को, ठीक है, 1992 को इस कंपनी कंपनी का नाम जो है वो चेंज करके Manappuram Finance लिमिटेड कर दिया गया 1992 के अंदर। उसके पीछे भी दोस्तों एक स्टोरी है। एज ऑफ नाउ इनके अगर एमडी और सीईओ की बात करें तो इसके एमडी है वीपी नंद कुमार। ये जो नंद कुमार है उन वो उनकी एक बहुत अच्छी स्टोरी है। आ, ये अभी एज ऑफ नाउ इसके मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ है। ये पद्मनाभम जी के एक्चुअली लड़के हैं दोस्तों। इन्होंने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, एडिशनल क्वालिफि इनकी बैंकिंग ऑन फॉरेन ट्रेड के अंदर उन्होंने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है यूएस से। और उसके बाद में यूएस से पढ़ाई करने के बाद में दोस्तों उन्होंने नेंदुगुड़ी बैंक लिमिटेड में नौकरी की 10 साल। 1986 से ये नौकरी कर रहे थे 10 साल इसी बैंक के अंदर एज अ ऑफिसर। फिर बाद में इनके पिताजी एक्सपायर होने के बाद, उनके पिताजी एक्सपायर होने के बाद में दोस्तों नंद कुमार जी ने एक्चुअली फिर उनका जो पिताजी एक्सपायर होने के बाद में उनका जो खुद का बिजनेस है वो उन्होंने एक्चुअली उसके अंदर एंट्री ली और Manappuram Finance के अंदर वो मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ बने। इसकी और एक इंटरेस्टिंग बात बता देता हूँ दोस्तों, एज ऑफ now इनके बॉडी पे कौन है? जगदीश कपूर। वो कौन थे? जगदीश कपूर जो थे वो डेप्यूटी गवर्नर थे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, as well as agricultural finance और एसेट कॉरपोरेशन मतलब के भी चेयरमैन हुआ करते थे, एज वेल एज वो अभी चेयरमैन है एचडीएफसी बैंक के अंदर, बीएफसी के भी वो चेयरमैन है। तो ऐसे लोग भी इस कंपनी के मैनेजमेंट टीम में हैं। और नंद कुमार जी का एक्चुअली जो एक्सपीरियंस है वो काफ़ी बेहतरीन है। नंद कुमार जी ने ही एक्चुअली उनके फादर जाने के बाद में इस कंपनी का नाम Manappuram Finance लिमिटेड कर दिया और उन्हीं, उन्होंने ही इसको बीएसई और एनएसई के अंदर लिस्ट करवाया दोस्तों। दोस्तों कंपनी का बिजनेस अगर अभी हम बोले तो कंपनी का बिजनेस बहुत ही बढ़िया है। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ इसका रेवेन्यू मॉडल। दोस्तों यहाँ पे अगर देखें तो कंपनी आपको पता ही है कि कंपनी गोल्ड लोन के अंदर काम करती है और गोल्ड लोन से उनका 83% का रेवेन्यू आता है गोल्ड लोन। दोस्तों ये रोल का जो सेगमेंट है वो दोस्तों मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। इसका रीज़न ये है दोस्तों कि गोल्ड ये एक तरीके से रिजर्व करके रख देते हैं। गोल्ड की प्राइसेस तो बढ़ती ही जाती हैं, अगर कोई लोन नहीं दे पाता है तो उस गोल्ड को ये कंपनी बेच सकती है और अपना लोन जो है वो <clears throat> सिक्योर कर सकती है। और दूसरा 16% का वो माइक्रो फाइनेंस में काम करती है। 16% का माइक्रो फाइनेंस मतलब वो क्या करती है, छोटे-छोटे रिटेल लोन्स, मतलब गाड़ी लेने के लिए, फ्रिज लेने के लिए, ऐसे छोटे माइक्रो फाइनेंस रिलेटेड लोन्स ये एक्चुअली, अ, रिटेलर्स को देती है, जो कि एक्चुअली डूबने के चांसेस बहुत ही कम होते हैं और वो काफ़ी बढ़िया भी होता है। और यहाँ पे अगर देखें तो साउथ इंडिया से 57% का रेवेन्यू आ रहा है, west India, north India, east India में भी इनका प्रेजेंस है। एज ऑफ now ये कंपनी बहुत अच्छी तरीके से ग्रो कर रही है। एज ऑफ now 4000 से ज़्यादा उनके ब्रांचेस 25 सिटीज़ के अंदर है और इनके कंपनी में एज ऑफ now 17,500 से ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं। रेवेन्यू मॉडल की बात करें तो रेवेन्यू मॉडल काफ़ी बेहतरीन है, इसमें डूबने के चांसेस बहुत कम है। आपको अगर हम इसका फर्दर ब्रेकअप अगर हम देखना चाहें तो गोल्ड लोन के अंदर 66% और जैसे कि मैंने कहा माइक्रो फाइनेंस, व्हीकल फाइनेंस और अदर फाइनेंस के अंदर कंपनी काम कर रही है। तो दोस्तों कंपनी का बिजनेस जो है वो काफ़ी बेहतरीन है और आगे जाके मुझे लगता है कि ये कंपनी जो है वो काफ़ी बढ़िया तरीके से ग्रो करेगी।
अब देख लेते हैं चार्ट पे कैसे लग रही है, क्या ये कंपनी अभी सस्ती है या महंगी है। दोस्तों इसका पी देखिए 8.79, सेक्टर का पी जो है 19.30, मतलब कंपनी जो है ना अभी जो शेयर है ना बहुत अंडर वैल्यूड है, बहुत ही अंडर वैल्यूड है। दोस्तों ये जो जब कंपनी स्मॉल कैप थी तब मैंने एक्चुअली इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करना चालू किया था। मिड अभी इसका मार्क आ, इसका मार्केट कैप देखा जाए तो 12,950 करोड़ का है। प्राइस टू बुक रेशियो की अगर बात करें तो 2.22 है, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे हमें मिल रही है कंपनी। कंज्यूमर फाइनेंस के अंदर है, वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा रहती है, बहुत ऊपर नीचे एक्चुअली करता है ये शेयर। अब देख लेते हैं आज इसके अंदर 2.38% की एक्चुअली उछाल आई, ठीक है, अच्छा प्रॉफिट बना के दिया, मगर एक वीक के अंदर पाँच साढ़े पाँच परसेंट की गिरावट इसके अंदर हुई है। एक महीने का अगर चार्ट देखें तो 1.77% की नेगेटिव रिटर्न इसने बना के दिया है। एक साल की अगर बात करें तो एक साल में 8.39% का रिटर्न इसने बना के दिया है इन्वेस्टर्स को। यहाँ पे अगर पाँच सालों की बात करें तो पाँच सालों में बहुत ही बढ़िया रिटर्न बना के दिया है। दोस्तों इसकी लिस्टिंग बहुत ज़्यादा पुरानी नहीं है, 566% का रिटर्न इसने बना के दिया है, बहुत ही बेहतरीन रिटर्न इसने बना के दिया है। यहाँ पे अगर 10 सालों का ग्राफ देखें तो 318% का रिटर्न इसने बना के दिया है, जो कि काफ़ी बेहतरीन है। अब देख लेते हैं प्राइस फोरकास्ट। प्राइस फोरकास्ट में अगर देखें तो थर्टीन परसेंट थर्टीन एनालिस्ट ने इसको एनालाइज किया हुआ है और 77% एनालिस्ट इसको बाई की रेटिंग दे रहे हैं। दोस्तों यहाँ पे अगर हायर साइड इसकी देखें तो 50% यहाँ से अपर साइड दिखा रहा है, टू हंड्रेड एंड थर्टी रुपीज़ को जैसा जा सकता है, और मीडियम भी रहा तो 31% ये ऊपर जा सकता है यहाँ से, और 201 तक ये ऊपर जा सकता है, ये अगले आने वाले एक साल के लिए। और यहाँ पे अगर देखें लोअर साइड है 15% की, जो है वन टू नाइन रुपीज़ की, मतलब यहाँ पे रिस्क बहुत कम है, रिवॉर्ड बहुत ज़्यादा है। दोस्तों ऐसे शेयर मुझे बहुत पसंद आते हैं जिसके अंदर रिस्क कम होती है, रिवॉर्ड ज़्यादा होता है। दोस्तों आप देख लेते हैं इसके फाइनेंशियल कैसे हैं। फाइनेंशियल अगर देखें तो कंपनी जो है ईयर ऑन ईयर 22% से ईयर ऑन ईयर पिछले पाँच सालों से ग्रो कर रही है। अंडर वैल्यूड कंपनी है दोस्तों। यहाँ पे रेवेन्यू मॉडल जो है वो भी काफ़ी बेहतरीन, रेवेन्यू अच्छा कमा रही है। यहाँ पे अगर देखें पिछले पाँच सालों से 40% से रेवेन्यू ग्रोथ, नेट इनकम इनका बढ़ रहा है। यहाँ पे अगर मार्केट शेयर की बात करें तो मार्केट शेयर जो है वो 4.31 से बढ़कर 4.91 हुआ है, जो कि काफ़ी बेहतरीन है। टोटल रेवेन्यू की अगर बात करें तो तीन हज़ार चार सौ सेवन नाइन से करोड़ से बढ़कर इस साल दोस्तों, इस साल भी कंपनी ने प्रॉफिट पोस्ट किया है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों। पाँच हज़ार पाँच सौ इक्यावन करोड़ का टोटल रेवेन्यू है दोस्तों। यहाँ पे अगर देखें नेट इनकम जो है, नेट इनकम डबल से भी ज़्यादा इनका तीन साल, पिछले तीन सालों में बढ़ा है। और ईपीएस देखें दोस्तों, <clears throat> ईपीएस अगर देखें तो 2020 के अंदर इसका ईपीएस जो है वो 17.39 का है दोस्तों। मतलब ये जो कंपनी जिस प्राइस पे हमें मिल रही है ना, वो काफ़ी सस्ते वैल्यूएशन पे मिल रही है दोस्तों। फ्री कैश फ्लो कंपनी के पास नहीं है, कर्जा है कंपनी के ऊपर 3725 करोड़ का। ये थोड़ा सा निगेटिव पॉइंट है यहाँ पे। इसके कॉम्पिटिटर देख लेते हैं कौन कौन है। कॉम्पिटिटर है Muthoot finance, Bajaj finance, AU small finance. दोस्तों मुझे जो एज ऑफ now इसमें जो पसंद आती है मुथूट फाइनेंस और Manappuram Finance, ये दोनों भी कंपनियां बहुत बढ़िया लगती है मुझे गोल्ड सेक्टर के अंदर। यहाँ पे अगर देखें तो मुथूट फाइनेंस ने काफ़ी आउट परफॉर्म किया, बजाज फाइनेंस ने सबसे अंडर परफॉर्म किया हुआ है। होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं दोस्तों। यहाँ पे होल्डिंग पैटर्न अगर देखें तो प्रमोटर के पास 35% की होल्डिंग है, म्यूचुअल फंड के पास 8.39% की होल्डिंग है। म्यूचुअल फंड ने इसके अंदर होल्डिंग बढ़ाई है। डीआई की बात करें तो 3.85 है। एफआई के डाटा अगर देखें यहाँ पे तो 38.36% की होल्डिंग है। तो एफआई ने भी इसके अंदर हाल ही के कुछ महीनों के अंदर काफ़ी खरीदारी की है। अदर पार्टीज की बात करें मतलब रिटेल निवेशक, उनके पास 16% की होल्डिंग है। अदर पार्टीज ने लगभग उतनी ही होल्डिंग रखी है। यहाँ पे एक पॉइंट है दोस्तों, 0.59% की होल्डिंग प्रमोटर्स ने गिरवी रखी है, जो कि काफ़ी नॉमिनल है दोस्तों। दोस्तों अब बात कर लेते कौन से प्राइस पे हमें इसके अंदर एंट्री करनी चाहिए। दोस्तों इसका लो अगर देखें तो 74 का है और हाई है 194 का। हाई और लो के बीच में काफ़ी बड़ा अंतर है दोस्तों, लगभग 100% से भी ज़्यादा का अंतर है दोस्तों। मुझे ऐसा लग रहा है कि इस प्राइस पे हमें इसको अक्यूमुलेट करना चाहिए, मगर मुझे ऐसा लग रहा है कि यूएस के जो इलेक्शन है उसके वजह से मार्केट के अंदर फर्दर बहुत गिरावट हो सकती है। तो मुझे ऐसा लग रहा है 140 के नीचे जब ये जाने लगे तो मेरे ख्याल से इसके अंदर और बाइंग करनी चाहिए। 140 के नीचे आप इसके अंदर बाइंग करना चालू कर सकती है। मगर दोस्तों शेयर बहुत बेहतरीन है, बहुत ही बढ़िया है, इसके fundamental बहुत बढ़िया है, इसका रेवेन्यू मॉडल भी बहुत बढ़िया है। आगे जाके multibagger रिटर्न बनाने का बिल्कुल दमखम ये रखता है। मगर एक बात का ध्यान रखिए दोस्तों कि बाइंग कभी भी बल्क के अंदर नहीं करनी चाहिए, बाइंग चंक में कीजिए। फॉर एग्जांपल अगर आपको इसके अंदर दस हज़ार रुपये लगाना है तो उसको पाँच हिस्सों में बांट लीजिए। पहली किस्त जब लगाएंगे तो 140 के आसपास अगर जब मिले आपको, ठीक है, 150, 145 टू 140 के बीच में। कुछ लोग बोलेंगे अब वो प्राइस कभी नहीं आएगी। दोस्तों share market में हमेशा मौका मिलता है। आप एक वीक का ग्राफ देख सकते हैं, 139 रुपीज़ को ये इसका लो था।
दोस्तों कुछ वीक्स पहले ही बहुत लोग एक्चुअली कमेंट्स बॉक्स में पूछ रहे थे कि बोल रहे थे कि सर आप जो प्राइजेस बोल रहे हैं वो आप कभी नहीं आएंगे। फिर उन्होंने ही एक्चुअली कमेंट में मुझे बोला कि वो प्राइजेस क्या, उससे हमें और प्राइस नीचे एक्चुअली वो शेयर मिले हैं। दोस्तों तो ये शेयर हंड्रेड परसेंट वन फोर्टी के नीचे हमें हंड्रेड परसेंट मिलेगा आने वाले कुछ वीक्स के अंदर, एक या दो वीक के अंदर ही हंड्रेड परसेंट मिलेगा। तब हम लोग इसको एक्यूमुलेट करना चालू कर सकते हैं। मगर बल्क में बाइंग मत कीजिए, हो सकता है ये शेयर वहाँ से भी दस या बीस परसेंट गिर सकता है, क्योंकि ऐसे फाइनेंस के शेयरों के अंदर पेन आता है, गिरावट आती है, तो डेली वो शेयर जो है ना पाँच छः पाँच छः परसेंट गिर सकते हैं। तो उस बात का ध्यान रखिए। शेयर बहुत बेहतरीन है, शेयर बहुत ही बढ़िया है। मुझे मेरे पोर्टफोलियो में भी ये शेयर है दोस्तों। दोस्तों दोस्तों आपको कुछ भी क्वेश्चन है इस शेयर से रिलेटेड या किसी और शेयर से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching this video.